बच्चों के टिपिन के लिए हो या बड़ों के लंच के लिए हैं अक्सार हम बही आलू टोमाटर की सबजी खाका के बोर हो चुके हैं तो क्यों ना आलू को अज अलगतरी के से बना जाए तो सबसे पहले क्या करेंगे 500 ग्राम आलू लेनेंगे उन्हें अच्छी से छील ले देंगे अब चूले पर रख देते हम कढ़ाई को उसमें डाल देंगे एक बड़ा चमच भर करके हम सर्सों का तेल मैं जब भी सबजी बनाती हो तो सर्सों के ही तेल का इस्तमाल करती हूं आप चाहें तो यहां पर रिफार्ड भी डाल सकते हो आब हम क्या करेंगे दो अब इसमें डाल देते हैं हम हरी मिर्च को आपने स्वाद के अंसार ले लिजिए जिस तरह से आप ज़्यादा खाते हो तो थोड़ी सी मिर्ची को यहां पर बढ़ावी सकते हो मैंने तो यहां पर चोटी-चोटी से ले करके काट के डाल दिया है आब हम जो आलू मैंने बूंदे झाल देंगे और यहां पर क्यों मिलाएंगी त्विस से पहले क्या करेंगे इसमें लेलेते हैं हम नमक्डै amendment स्वात के अंसार राता है वह मैं यही डालंगी बाद मैं कोई भी नमक लें डालोंगी तो यहां पर बाद में क्यों हो डाल ग्लिने हूं कि सब्ज जो डालने से जो आलू हमारे होते हैं, वो जल्दी पक जाते हैं, तो बद इस तरह से इसको अच्छे से हम मिला लेंगे, अब ढख करके इसको छोड़ देते हैं, पांस से साथ मिनिट के लिए, तो गैस को रख लेंगे हम मेडिया, बीच बीच में इसको चेक भी कर लेंगे, क्यो और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें, आलू हमारे अच्छे से गल चुके हैं, आप इसमें डाल देते हैं, भरपूर मात्रा में हरी धनिया, धनिया डालने के बाद इसको हम 2-3 मट के लिए और ढख करके पकाएंगे, वैसे तो आपने कई बार धनिया की सबजी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल न भूलें